नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Jawab Do, मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। आज संसद का सत्र शुरू हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने शुरुआत में ही कहा कि संसद हमारे लिए तीर्थ है और यहां पर विकास के लिए अब सहयोग की जरूरत है। सहयोग से संसद चले, इसके लिए ऑल पार्टी मीटिंग भी बुलाई गई थी, लेकिन नतीजा क्या निकला? आज पहले ही दिन हंगामा हो गया। दोनों सदन कल के लिए स्थगित हो गए। आज राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोट भी डाले जा रहे हैं और उपराष्ट्रपति पद के लिए नामांकन भी हुआ। अंक गणित के हिसाब से देखें तो फैक्ट्स बिल्कुल क्लियर हैं कि एनडीए की जीत तय है, लेकिन एक नाम पर सहमति बनाने की अपीलें हुई, लेकिन चुनाव लड़ने की जिद पर कुछ दल अड़े रहे। कहा गया विचारधारा के लिए चुनाव लड़ा जा रहा है। सवाल है कि विपक्ष के राष्ट्रपति उम्मीदवार का लगभग पूरा राजनीतिक जीवन बीजेपी में गुजरा, उन पर किस विचारधारा का सबसे ज्यादा प्रभाव रहा होगा? मतलब क्या यहां भी सिर्फ मोदी के नाम का विरोध था? उपराष्ट्रपति चुनाव की बात करें तो 80 वर्ष की उम्र की मार्गरेट अल्वा को विपक्ष ने अपना उम्मीदवार बनाया। शरद पवार इसका चुनावी झंडा उठाए हुए हैं। उनका नाम फाइनल करने वाली मीटिंग में केजरीवाल की पार्टी से कोई नहीं गया। ममता बनर्जी ने फोन तक बात नहीं की। इस पद पर भी कौन सी विचारधारा की लड़ाई हो रही है? श्रीलंका में कुछ हो जाए तो कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा जोड़कर मोदी का विरोध। सेंट्रल विस्टा में शेर के मुस्कुराने या गुर्राने पर मोदी का विरोध। आज की इस बहस में हम बात करेंगे कि मोदी और विरोधी के बीच में फंसी देश की इस राजनीतिक स्थिति पर आखिर समाधान क्या निकलेगा। सवाल है कि क्या देश में इस वक्त ऑपोजिशन के पास इस मोदी विरोध का क्या आइडिया है? ये काम किसी नीति या किसी काम का विरोध है या मोदी के नाम का विरोध है? हम चर्चा शुरू करेंगे, लेकिन आपको बता दें कि आज जिस तरीके से शुरुआत हुई दिन की, जिसमें राष्ट्रपति पद के लिए वोट डाले जाने थे, उसमें कई जगहों पर क्रॉस वोटिंग की भी खबर आई है, वो भी दिलचस्प खबर है, वो भी आपको बताएंगे।
न बाहर की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी कि नहीं होगी। सदन को संवाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं, तीर्थ क्षेत्र मानते हैं, जहां खुले मन से संवाद हो, जरूरत पड़े तो वाद विवाद हो, आलोचना भी हो, बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारीकियों से विश्लेषण हो, ताकि नीति और निर्णयों में बहुत ही सकारात्मक योगदान हो सके।
मैं सभी आदरणीय सांसदों से यही आग्रह करूंगा कि गहन चिंतन, गहन चर्चा, उत्तम चर्चा और सदन को हम जितना ज्यादा प्रोडक्टिव बना सके, सदन को जितना ज्यादा फ्रूटफुल बना सके, उसलिए सबका सहयोग हो और सबके प्रयास से ही लोकतंत्र चलता है।
संसद सत्र से पहले कल सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी। इस दौरान विपक्ष ने अपने करीब 20 मुद्दों की लिस्ट रखी थी। इसमें अग्निपथ का मुद्दा भी था। विपक्ष का कहना था कि वो बैंक धोखाधड़ी, बेकाबू महंगाई, बढ़ती बेरोजगारी, रुपए की गिरावट, जांच एजेंसियों का दुरुपयोग, हेट स्पीच, ऐसे लगभग तमाम 20 मुद्दों को संसद सत्र में उठाना चाहती थी। लेकिन मानसून सत्र का पहला दिन भी हंगामे की जिस तरह से भेंट चढ़ा है, उसके बाद अब सोचना होगा कि आने वाले दिनों में कैसे काम होगा। संसदीय कार्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने भी विपक्ष पर हमला बोला। मेघवाल ने विपक्ष पर निशाना लगाते हुए कहा कि ऑपोजिशन गैर जरूरी मुद्दों को संसद में उठाना चाहता है।
विपक्ष जो इशू नहीं है उसको इशू बनाने का प्रयास में लगा हुआ है। क्या हम बिल जो आने वाले हैं उनकी लिस्ट नहीं दें? जैसे उनकी लिस्ट दी तो बोला इतने छोटे कालखंड में, हमने कहा ये इंट्रोडक्शन के लिए हैं, कुछ हो सकता है कमेटियों को जाएं, कुछ हो सकता है आप उनमें चर्चा कर लें, पहले आप ध्यान में रहें, इसलिए दी लिस्ट, उसका भी उन्होंने इशू बना दिया। कोई भी आइए आइए, कोई भी ऐसा इशू है उस पर चर्चा करने के लिए हम तैयार हैं।
राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के सांसद विधा, विधायकों की क्रॉस वोटिंग की भी खबर आ रही है। द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में बिहार, यूपी, पंजाब, असम, पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में क्रॉस वोटिंग हुई है, यानी अपनी पार्टी लाइन से अलग जाकर के कांग्रेस विधायकों की और सांसदों की क्रॉस वोटिंग की खबर जो है वो इस अभी अभी इस वक्त हमें मिल रही है। और ऐसे ही आरोप विपक्ष की तरफ से भी लगाया जा रहा है कि बीजेपी की तरफ से भी क्रॉस वोटिंग हुई है। बहरहाल स्वागत करते हैं हमारे आज के मेहमानों का। हमारे साथ हैं कुमार केतकर जी, कांग्रेस पार्टी के नेता, राज्यसभा के सांसद हैं। केतकर साहब, आपका बहुत स्वागत है IndiaTV पर। हमारे साथ माधव आनंद जी जेडीयू से जुड़ रहे हैं। माधव जी, स्वागत है आपका। शांतनु गुप्ता जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शांतनु जी राजनीतिक विश्लेषक हैं। जफर इस्लाम साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। जफर साहब, आपका भी स्वागत है। और अनुराग भदौरिया जी समाजवादी पार्टी के नेता और प्रवक्ता, वो भी जुड़ रहे हैं। भदौरिया साहब, आपका भी बहुत स्वागत है। मैं सबसे पहले केतकर साहब आपसे पूछना चाहता हूं कि ये हम हर जब भी कोई सत्र शुरू होने वाला होता है संसद का, ये एक रिवाज सा है कि उससे पहले एक ऑल पार्टी मीटिंग होती है, उसके अंदर सब ये कहते हैं कि सब मुद्दों पर चर्चा होगी। प्रधानमंत्री और बाकी मंत्री वो भी आकर के अपील करते हैं कि अच्छे माहौल में बात करेंगे सब लोग और सारे मुद्दों को उठाए जाएंगे। सरकार कहती है हमें किसी किसी विषय पर बात करने से गुरेज नहीं है, लेकिन अंजाम क्या होता है मुझसे बेहतर आप समझते हैं। तो आज ऐसा क्या हुआ और आज ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिसको लेकर लग रहा है कि इस बार भी गर्मी बढ़ी रहेगी सदन के अंदर?
आप मुझे पूछ रहे हैं?
जी जी केतकर जी।
हाँ, तो सवाल ये है कि प्रधानमंत्री ने आह्वान जरूर किया है, लेकिन जब विरोधी दल कहते हैं कि हमने 267 के अंदर नोटिस दी है और महंगाई का इशू बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है, पर्टिकुलरली आफ्टर एडिशनल जीएसटी और रिफॉर्म जीएसटी, तो ये मुद्दा उठाना चाहिए क्योंकि तीन महीने के बाद हम मिल रहे हैं और सबसे बड़ा सवाल ये तीन महीनों में और आज और आज मतलब आज की तारीख में भी महंगाई का है। तो अभी पार्लियामेंट एक ही जगह ऐसी है कि ऐसे बुनियादी मुद्दे चर्चा होने चाहिए। तो वो जब चर्चा होती नहीं है तब स्लोगनियरिंग शुरू हो जाता है। तो उन्होंने एडजन कर दिया, तो मतलब हमने थोड़ी एडजन कर दिया, एडजन तो स्पीकर ने कर दिया। और वो कहते हैं कि हम महंगाई पे इशू के ऊपर चर्चा करेंगे तो होता नहीं था। हम पार्लियामेंट रुकाना नहीं चाहते थे, प्रोसीडिंग रुकाना नहीं चाहते थे, हम सिर्फ चर्चे का मुद्दा उठाना चाहते थे कि जो मुद्दा आज की तारीख में सबसे सबसे बड़ा सवाल है। तो मुझे लगता है कि विरोधी दलों को पार्लियामेंट चलाने में ज़्यादा इंटरेस्ट है।
जी।
हम चलाना चाहते हैं क्योंकि ये सारे मुद्दे जो है वो हमारे लोग जो हैं वो हमारी तरफ देखते हैं कि विरोधी दल क्या कर रहे हैं, विरोधी दल ये मुद्दे उठाते हैं कि नहीं उठाते हैं। तो ये जब हम मुद्दे उठाते हैं तो उसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए।
नहीं वो ठीक है केतकर साहब, मैं बिल्कुल एक आम आदमी के नजरिए से आपसे पूछना चाहता हूं।
वो जब चर्चा
जब आप जाते हैं सदन में, आप गए, आपने कहा हमको महंगाई के मुद्दे पर दो सौ सड़सठ नियम के तहत बात करनी है, तो क्या आप चेयर की तरफ से क्या जवाब दिया जाता है?
जवाब किधर दिया जाता है? जवाब नहीं दिया जाता है, वही तो कह रहा हूं ना मैं। जवाब नहीं दिया जाता है। वो कहते हैं कि इस इशू पे चर्चा नहीं है, बाकी जो इशू उन्होंने पहले तय किए हैं उसके ऊपर चर्चा होगी।
अच्छा,
लेकिन जब पार्लियामेंट शुरू होता है, कभी सेशन शुरू होता है, तो 11 बजे से लेकर 12 बजे तक और 12 से 1 बजे तक वही इशू लेने चाहिए। अभी तक लिए जाते थे कि जो इशू लोगों के सामने है, बुनियादी सवाल है।
चलें ठीक है, मैं इसका
जवाब नहीं आया हमको कोई। उन्होंने कहा कि 267 के अंदर ही अभी आएगा नहीं है।
ठीक,
और ये आज ही नहीं, मैं चार बरस देख रहा हूँ, ये इसी तरह होता है।
अच्छा सर, अच्छा ठीक, मैं जफर साहब से जवाब लेता हूं। इस बीच जो खबर हम आपको बता रहे थे, क्योंकि राष्ट्रपति चुनाव चल रहा है इस वक्त, और ये खबर है कि विपक्ष के सांसद और विधायकों की क्रॉस वोटिंग हुई है। द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में बिहार, यूपी, पंजाब, असम, पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में क्रॉस वोटिंग हुई है। अपनी पार्टी लाइन से अलग जाकर विपक्षी दलों के कुछ सांसदों और विधायकों ने एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में वोट डाला है। तो ये पहले भी एनडीए के जो लोग थे वो कह रहे थे, बीजेपी के लोग, कि जितनी गणना की है उससे ज्यादा वोट हमें मिलेंगे। तो देखते हैं इस बार ऐसा होता है या नहीं होता है। आ, लेकिन जो विषय अभी यहां संसद का चल रहा है, प्रधानमंत्री कहते हैं ये हमारे लिए तीर्थ क्षेत्र है प्रधानमंत्री ने आज एक लाइन और की आगे बढ़कर उन्होंने कहा आप संवाद कीजिए, जरूरत पड़े तो वाद विवाद कीजिए, लेकिन बात होनी चाहिए, सकारात्मक नतीजा निकलना चाहिए, सत्र की प्रोडक्टिविटी बढ़नी चाहिए। लेकिन अब ये हम तो अब कई वर्षों से ऐसा देखते आ रहे हैं, सत्र के बाद सत्र जो है वो धुलता जाता है, सरकार अपना काम कर जाती है, लेकिन कभी चर्चा नहीं हो पाती सदन के अंदर। जफर इस्लाम साहब और अभी कुमार केतकर जी ने कहा इसके लिए जिम्मेदार आप हैं।
कुमार केतकर जी भी अच्छे से जानते हैं, मैंने भी देखा है उनको और उन लोगों ने भी देखा, उन्होंने भी देखा होगा कि उनके बहुत सारे लोग वहाँ पर अपोजिशन बेंच के लोग जो है वो किस तरह से सदन शुरू होते ही वो हंगामा शुरू कर देते हैं, स्लोगन शुरू कर देते हैं। उन्हें कोई मतलब नहीं, इसलिए कि Business एडवाइजरी कमेटी में सारे डिस्कशन हो चुके होते हैं, ये चर्चा हो चुकी होती है कि क्या होना चाहिए, फ्लोर लीडर्स आपस में डिस्कस कर चुके होते हैं, लेकिन एक पार्टी शुरू करती है, उसके बार बार दूसरी पार्टियां जितने अपोजिशन के उनके साथ पीछे खड़े के हंगामा शुरू करते हैं और उनका एक ही मकसद होता है कि डिसरप्शन करो, डिसरप्ट करो पार्लियामेंट। अगर डिसरप्ट करेंगे पार्लियामेंट तो बाहर तक ये आवाज़ जाएगी, वो वीडियो में दिखेगा, टीवी पे दिखेगा। जिस दिन टीवी बंद हो जाएगा उस दिन शायद ये डिसरप्शन भी बंद कर देना चाहे कर देंगे, इसलिए कि सिर्फ जनता को गुमराह करने के लिए डिसरप्शन करते हैं, इनका कोई और मुद्दा नहीं होता है। ये आराम से बस अगर अर्जन हो गया तो इनको खुशी होती है, अगर पार्लियामेंट नहीं चलता तो इनको खुशी होती है, इनका कोई मुद्दा उद्दा होता नहीं है। अगर जब सरकार कह रही है कि हमको सब सब मुद्दे पे डिस्कस करना है तो Business एडवाइजरी कमेटी बनी हुई है, Business एडवाइजरी कमेटी में आइए, चर्चा कीजिए, डिस्कस फाइनलाइज हो जाता है। उसके बाद फिर फ्लोर लीडर्स आपस में बात करें। आप क्यों चर, आप क्यों हंगामा करने लगते हैं भाई, फ्लोर लीडर्स क्यों बनाया है?
सवाल एक ही सवाल आपको पूछना चाहता हूँ मैं, एक ही सवाल,
जयराम रमेश हैं फ्लोर लीडर्स, वो बात करेंगे पीयूष गोयल जी से, लेकिन ऐसा होता नहीं है।
एक मिनट, वो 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 कुछ कह रहे हैं, एक एक आपकी इस बात पर कुमार केतकर कुछ कह रहे हैं।
वो हर हर पार्टी अपने एक फ्लोर लीडर्स को
मैं एक,
हाँ बोलिए, बोलिए कुमार केतकर
डिसाइड करते हैं।
मैं एक ही सवाल, मैं एक ही सवाल आपको पूछना चाहता हूं, विरोधी दलों को डिस्टर्ब करने से क्या फायदा है?
साहब।
विरोधी दलों को फायदा होगा जब चर्चा होगी, हम मुद्दे रखेंगे कि महंगाई के लिए कौन जिम्मेदार है, उसके ऊपर चर्चा होगी तो जनता कहेगी विरोधी दल अपना काम कर रही है, हमको तो फायदा चर्चा चालू रहने में है, हमको क्या फायदा है डिस्ट्रप्शन करने में?
नहीं, मैं जवाब देता हूँ, मैं जवाब
डिस्ट्रप्शन करने से हमारी वोट बढ़ने वाली नहीं है, हमारा सपोर्ट बढ़ने वाला नहीं है, हमारी इमेज भी अच्छी होने वाली नहीं है।
मैं जवाब देता हूँ केतकर साहब,
सब चर्चा होगी, चर्चा होगी तो ही हमारी इमेज रहेगी, हमको सपोर्ट रहेगा, हमको वोट मिल सकता है, मिलेगा नहीं मिलेगा अलग बात है, लेकिन विरोधी दलों का ये काम है कि जो बुनियादी सवाल है उनको रखना पार्लियामेंट में, राज्यसभा हो या लोकसभा हो।
के, केतकर साहब, इन्होंने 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 जो जो विधायी
तो हमको डिस्ट्रप्शन करने में
मैं जवाब
तरीका है, जो जो
नहीं, नहीं आपने कहा नहीं, आप कह रहे हैं, आप कह रहे, आप कह रहे हैं कि हमको डिस्टर्ब करने में इंटरेस्ट है, हमको क्या फायदा है डिस्टर्ब करने से, ये बताओ मुझे।
मैं मैं जवाब देता हूँ जरा सा।
गौरव भाई जरा एक मिनट जवाब लेता हूँ।
डिस्टर्ब करने से विरोधी दलों को क्या फ़ायदा है,
बोलिए ज़फ़र साहब, बोलिए।
मैं सिर्फ़ इतना कहना चाहता केतकर साहब नहीं, आप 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 कह रहे क्या फ़ायदा है?
ये बताओ।
शायद आप थोड़ा शरीफ इंसान है इसलिए आप इस तरह की बात कर रहे हैं, लेकिन अपने पार्टी के लोगों को देखा नहीं है कि बेंच पे डांस करते हुए? देखा होगा ना आपने? फ़ाइल फेंकते हुए किस लिए करते हैं? फ़ाइल फेंकने से क्या होगा?
आप क्या बात कर रहे हो?
डांस करने से क्या होगा?
आपने कहा विरोधी दलों को डिस्टर्ब करने में इंटरेस्ट है।
इसका जवाब है आपके पास?
हम मुझे ये बताइए आप कि मुझे ये बताइए कि विरोधी दलों को डिस्टर्ब करने से क्या फ़ायदा है, क्या मिल सकता है?
नहीं, आप बेल पे आपका देखिए, आप भी जान रहे हैं केतकर साहब, आप भी जान रहे हैं कि आप गलत बोल रहे हैं। आप आप बताइए कि डांस करने से आपको क्या फ़ायदा होता है?
क्या मैं क्या गलत बोल रहा हूँ?
फाइलें फाड़ के फेंकने से फ़ाइल को आप वाइस नहीं, चेयरमैन के इस पे आप
मैं वही बोल रहा हूँ, मैं वही बोल रहा हूँ कि ये हमको मुद्दे चर्चा में लाने चाहिए।
अच्छा चलें ठीक है,
आप कह रहे हैं कि
फ़ाइल फेंकते हुए
बाकी मेहमानों के पास जाने से पहले नहीं, इसको ये
हमको डिस्टर्ब करने में इंटरेस्ट है,
मुद्दा नहीं आप
इशू समझना ज़रूरी
हमको डिस्टर्ब करने में
चर्चा
है कि संसद में बात
इंटरेस्ट नहीं है।
करना चाहते हैं, चर्चा नहीं करना चाहते, चर्चा तो हम करना चाहते हैं।
क्यों नहीं हो पाती। ज़फ़र साहब एक मिनट, ज़फ़र साहब ज़फ़र साहब प्लीज़ एक सेकेंड, ज़फ़र साहब, हाँ यही सवाल मैं उनके पास ले जाना चाह रहा हूं।
Business एडवाइजरी कमेटी में रमेश जय रमेश जी डिस्कस करते हैं कि नहीं?
सर, ये ये पार्लियामेंट्री प्रोसीजर का सवाल उठा रहे हैं कि Business एडवाइजरी काउंसिल होती है, उसमें सारा एजेंडा तय किया जाता है कि किस मुद्दे पर कब कब बात होगी। अब महंगाई की बात करना, गिरते रुपए की बात करना, इकोनॉमी की बात करना, तेल के दाम की बात करना, एलपीजी की बात करना, ये चर्चा भी देश सुनना चाहता है, जरूर सुनना चाहता है। तो ये जो वो तकनीकी पहलू उठा रहे हैं कि भाई ये उस, उस ये एजेंडे में डलवाना, तो क्या आप आउट ऑफ एजेंडा ये बातें करना चाहते हैं? केतकर साहब।
आप कैसा करें, जब टेक्निकल बात होती है तो वो उठाने के लिए होती है। हमने टू सिक्सटी सेवन की नोटिस दी है ना, वो टेक्निकली बात है। टू सिक्सटी सेवन नोटिस के अंदर हम ये सवाल उठा सकते हैं और ये उठाए गए, लेकिन वो नोटिस को ध्यान में ही नहीं लिया गया।
हम्म
टू सिक्सटी सेवन या टेक्निकली पॉइंट है ये, वो टू सिक्सटी सेवन से ही बात कर रहे थे हम। और LOP, leader of the opposition वो स्टैंडिंग, और वो कह रहा था कि टू सिक्सटी सेवन ले लो। एक कन्वेंशन है, ऐसा संकेत है कि जब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन खड़े रहते हैं तब उनकी बात सुननी चाहिए।
चलिए इस पर छोटा जवाब दिए जफर साहब, फिर मैं अनुराग जी के पास जाता हूं। बोले।
तो आप ऐसा कैसा सक, आप ऐसा कैसा कह सकते हैं कि हमको इंटरेस्ट है डिस्टर्ब करने में?
देखिए दे, <laughs> दे, देखिए
हमको क्या इंटरेस्ट है? हम आते हैं इतने दूर से यहाँ से पार्लियामेंट में, तो इसके डिस्टर्ब करने के लिए आते हैं।
जो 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 उनका अप्रोच होता है, जो अप्रोच होता है बाहर से प्लानिंग होकर आता है कि आज नहीं, अरे सुन लीजिए केतकर साहब, आपको मालूम है, आप आप ऐसे आप बोलिएगा तो लोग मानेंगे नहीं।
डिस्टर्ब करने का काम, डिस्टर्ब करने का काम बीजेपी ने किया था। और डिस्टर्ब, ये बात सुनो मेरी पहले, डिस्टर्ब करने का बाद बीजेपी ने किया था और तब तो अब स्वर्गीय जेटली ने कहा था कि disruption is a right, democratic right.
ये अरे सुन लीजिए, आपके पास
ये लेट अरुण जेटली ने कहा था, स्वर्गीय अरुण जेटली ने, हम डिस्टर्ब करते हैं, disruption is a democratic right.
अरे डिसरप्ट कीजिए ना,
ये स्वर्गीय अरुण जेटली ने कहा था, हम डिस्टर्ब नहीं करते, विरोधी दल डिस्टर्ब नहीं करते, डिस्ट्रप्शन इज डेमोक्रेटिक राइट, ये आपके नेता कहते थे।
लेकिन ये नहीं नहीं। नहीं डिसरप्ट नहीं करते। आप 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 सुनिए, सुनिए, एक मिनट सुन लीजिए केतकर साहब, मैं तो आपको ऐसे वीडियो भी दिखा सकता हूं जहां आपके फ्लोर लीडर और आपके बड़े लीडर इशारा कर रहे हैं आगे बढ़ो, हंगामा करो। आपको दिखाऊं क्या वीडियो? आपको अफसोस होगा। देखिए ऐसी बातें मत कीजिए, हकीकत आपको ही मालूम है कि क्या होता है। आप शरीफ इंसान हैं, मैं जानता हूं आपको, मैंने फ्लोर पे देखा है, आप इस सब चीज में नहीं रहते।
वो वीडियो से क्या आप दिखाने से फायदा करेंगे आप? हम, हम डिमांड कर रहे हैं 267 को और आप नहीं दे रहे हैं तो हमारा नेता कहेगा उठो, उसका जिम्मेदार।
नहीं नहीं, लेकिन वो, वो वही है, उसमें यही दिखता है। नहीं, नहीं, बस वही दिखता है कि आप, आप चलाना नहीं चाहते।
अच्छा चलें ठीक है, अनुराग भदौरिया जी के पास चलना चाहते हैं।
अरे भाई, तो, तो हम कहाँ कह रहे हैं कि हम नहीं करेंगे?
अरे अभी मैंने कहा
आपने अभी सुना भगवान जी,
लेजिस्लेचर कैसे काम करता है वो भी अच्छी तरीके से समझते हैं। अनुराग भदौरिया साहब, मुझे बताइए, इस वक्त आज बड़ा महत्वपूर्ण दिन है राष्ट्रपति के लिए, इस वक्त मतदान भी चल रहा है राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए, और साथ साथ संसद का यह सत्र बड़ा महत्वपूर्ण सत्र है।
मैंने कहा ना कि अभी
जैसा भी केतकर साहब ने कहा, तीन महीने के बाद सब लोग मिल रहे हैं, बत्तीस बिल इसमें पास होने हैं। विपक्ष का जो एजेंडा है वो भी महत्वपूर्ण एजेंडा है, महंगाई पर बात करना है उनको, उनको बात बेरोजगारी पर करना है। तो लेकिन सब ये कहें कि नहीं बात तो होगी, अच्छी बात होनी चाहिए, दोनों तरफ कहते हैं, होता है हंगामा।
देखिए, दोनों तरफ की बात नहीं, एक तरफ से होती है।
हंगामा क्यों होता है? हमको चर्चा करने को देंगे तो हंगामा नहीं होगा।
विपक्ष कहता है कि आप महंगाई बेरोजगारी पे चर्चा कीजिए क्योंकि देश की सबसे बड़ी समस्या यही है।
चर्चा करेंगे तो हंगामा नहीं होगा।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार और भारतीय जनता पार्टी तो चाहती नहीं कि चर्चा हो।
चर्चा करेंगे तो हंगामा नहीं होगा। और Business एडवाइजरी कमेटी के अंदर 267 नोटिस कमेटी 267 नोटिस दिया हुआ है।
अब वो चर्चा चाहती तो चर्चा जरूर होगी, लेकिन वो चर्चा नहीं चाहती है। वो हंगामा करवा के हंगा ऐसा माहौल बनाती है जिससे कि हंगामा हो, उसके बाद हाँ हाँ खत्म हो गया, खत्म हो गया, उसके बाद पार्लियामेंट बंद हो जाती है। भाई आप, आप आइए ना, फ्लोर पे लेके आइए, देश की असली समस्या क्या है भाई?
वो सरकार को प्रचार करने के लिए, सरकार का प्रचार ये है, सरकार का, सुनो मेरी बात, मेरी बात सुनो, सरकार का प्रचार ये है,
लोकतंत्र में पार्लियामेंट क्यों चलती है और पार्लियामेंट क्यों चलाई जाती है? इसलिए कि देश में जो समस्याएं हैं उन समस्याओं पे चर्चा हो, उसके हिसाब से समस्याओं का समाधान हो। तो जब देश की समस्याओं के पे चर्चा ही नहीं होगी, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपनी समस्या का समाधान करने के लिए या अपनी राजनीति को चमकाने के लिए या अपनी कैसे और हम सत्ता पे काबिज हो जाएं उसके हिसाब से पार्लियामेंट चलाएगी तो कैसे चलेगा भाई?
सरकार को ये
अरे भाई
आपको तो
दिखाना है
राजनीति कौन चमका रहा है?
लोकतंत्र की बात करनी है ना, लोकतंत्र में तो जनता की बात करनी है।
कि
हम तो,
आप जनता की समस्या का
विरोधी दल
हम तो
समाधान की
कर रहे हैं,
एफिशिएंसी जो हमारे वजह से तो बढ़ गई एफिशिएंसी।
चर्चा कहाँ करना चाहते हैं बताइए आप? किसी भी आम आदमी से पूछ लीजिए,
सरकार को ये दिखाना है,
जरा जरा देखिए हमारे समय में एफिशिएंसी कितनी बढ़ गई है।
कहेगा कि महंगाई पे बात होनी चाहिए। आम आदमी से पूछ लीजिए, अभी आम आदमी से फोन पूछ लीजिए,
लेकिन विरोधी दल,
केतकर साहब मैं आ जाऊंगा आपके पास, जरा ये बोल रहे हैं अनुराग भदौरिया समाजवादी पार्टी से, उसके बाद आप बोल लीजिएगा।
वो यही कहेगा कि महंगाई पे चर्चा होनी चाहिए। आम आदमी से बात कीजिए कि बेरोजगारी पे चर्चा होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पे चर्चा होनी चाहिए, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर पे चर्चा होनी चाहिए, हेल्थ व्यवस्था पे चर्चा होनी चाहिए, कैसे हेल्थ व्यवस्था यहाँ पे ठीक हो, कैसे लोगों को यहाँ पे हेल्थ की व्यवस्थाएं मिले, इन सब पे चर्चा हो,
केतकर सर मैं आ जाऊंगा,
हमने तो कहा नहीं है ना डिस्टर्ब the democratic right.
कैसे मेडिकल कॉलेज बने, कैसे हॉस्पिटल्स बने, कैसे यहाँ यूनिवर्सिटीज आए, कैसे जो बच्चे आजकल नए नए बच्चे जो आ रहे हैं उनको हम कैसे एजुकेट करें, कैसे उनको अपने पैरों पे खड़े करें, यही इसीलिए तो पार्लियामेंट होती है ना। जब इस सब बातों पे आप चर्चा ही नहीं करना चाहते, आप चर्चा से भागना चाहते हो हमेशा और दोष विपक्ष पे डालना चाहते हो।
हम चर्चा करना चाहते हैं,
अरे आप अच्छी बातें कीजिए ना, आप चर्चा के बजाय कीजिए।
बोलिए जफर साहब, जवाब दीजिए, जवाब
आज हम चर्चा करना चाहते
आप दूसरे
दीजिए जफर जी।
हैं महंगाई बेरोजगारी पे, कौन भागता है?
इल्जाम मत लगाओ,
कोई नहीं भागेगा
आप
मैं जरा
ठीक है
पार्लियामेंट में, सब
जवाब देता हूं,
अनुराग जी,
पार्लियामेंट में अड़े
देखिए मैं,
जवाब जवाब।
रहेंगे। बोलिए आज
मैंने बीच में
चर्चा करना चाहते हैं।
महंगाई बेरोजगारी पे चर्चा होगी।
टोका नहीं इनको।
अरे अनुराग जी, मैंने आपको टोका नहीं, अब मेरा समय है, जवाब देने दीजिए।
हाँ मैं बीच में टोकूंगा क्योंकि आप टोक रहे थे।
मैं ये कह रहा हूं कि अनुराग जी शायद सु, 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 नहीं, मैंने बोल, बिल्कुल नहीं टोका।
नहीं नहीं टोका भी है प्रभु।
अच्छा चलिए चलिए, बोलिए बोलिए,
नहीं सुनिए, मैं आपसे सिर्फ इतना कर रहा हूं कि सदन में जो जो इन लोग पहले प्लानिंग करते हैं उसमें आपके भी एमपी होते हैं, कभी होते हैं कभी नहीं होते हैं, लेकिन वो चाहते यही हैं कि अंदर जाके कोई शोर शराबा हो, हंगामा हो, डिसरप्शन हो, स्लोगन हो, और ये बाहर में डिसाइड हो जाता है।
अच्छा
जो आप हॉल में बैठते हैं, चाय पानी पीते ही डिसाइड कर लेते हैं आज क्या करना है।
आप क्या चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं महंगाई पे चर्चा हो? आप चाहते हैं महंगाई पे चर्चा हो?
नहीं, हम चाहते हैं कि डिस्कशन हो।
बोलिए ऑन रिकॉर्ड टीवी पे, बोलिए महंगाई पे चर्चा हो, बोलिए कल महंगाई पे चर्चा होगी, बोलिए चलिए ऑन रिकॉर्ड बोलिए टीवी पे।
सुनिए एक मिनट, आ, हम बिल्कुल चाहते हैं, हर हर मुद्दे पे चाहते हैं डिस्कशन हो। नहीं, कह तो रहा हूं, कह तो रहा हूं कि हर मुद्दे पे चाहता हूं।
अरे आप बोलिए ना महंगाई बेरोजगारी, अरे जो असली मुद्दा उस पर चर्चा होगी ना जिससे लोगों की कमर टूट गई है, लोग आत्महत्या कर रहे हैं यहाँ पे।
अरे ऑन रिकॉर्ड सुन, सुनिए, आपका कान बीच में रुक ना जाए, सुन लीजिए, मैं बोल रहा हूं, सुन, अरे तो सुनो तो सही मेरे भाई।
अरे महंगाई से आत्महत्या, यहाँ महंगाई से लोग आत्महत्या कर रहे हैं, बेरोजगारी से आत्महत्या कर रहे हैं, यही तो दो सबसे बड़े मुद्दे हैं जिस पे आप चर्चा से भाग रहे हो।
सुन लीजिए अनुराग जी, वो कह रहे हैं हम तैयार हैं चर्चा के
अरे मैं तो मैं तो कह रहा
अरे
लिए,
हूं,
सुन के करेंगे क्या आप चर्चा नहीं करना चाहते?
वो कह रहे हैं हम तैयार हैं, एक मिनट सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए।
अरे तो मैं तो कह रहा हूं कि मैं तो कह रहा हूं कि हमारे पास अभी आपने सुना नहीं इस प्रो, एक हाँ, अरे
हाँ बोलिए इनसे, बोलिए। हाँ तो बोलिए कल से, कल से इस पे चर्चा होगी, देखिए कौन भागता है। अरे बोलिए बोलिए
हाँ बोल रहे हैं अनुराग
सुनिए तो
अरे
जी, जरा सा, अनुराग
सही, इस
नहीं कल सुबह से
जी जरा सा सुन
प्रोग्राम के सबसे
चर्चा फिर महंगाई बेरोजगारी होगी।
लीजिए, सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, हाँ बोलिए।
पहले में, अरे अरे मिस्टर सुन तो लीजिए अनुराग भाई, इस प्रोग्राम के सबसे पहले सदन के एडजर्न होने के बाद का इंटरव्यू जो है अभी टेलीविजन चैनल पे आपने देखा, जहां राम मेघवाल जी कह रहे हैं, अर्जुन मेघवाल जी, कि हम सब चीज पे चर्चा करना चाहते हैं। करो तो सही, तुम डिसरप्शन करना चाहते हो। ये ऑपोजिशन बेंच जो है ना, इसमें कुछ लोग जो है इनका अप्रोच ही ऐसा है कि बस खाली हंगामा करो।
सब चीज पे नहीं, सब चीज पे नहीं, आप महंगाई बेरोजगारी महिला अत्याचार हेल्थ व्यवस्था और इंफ्रास्ट्रक्चर पे चर्चा कीजिए।
तो अरे कि, तो आप आइए, वो वो
सब चीज क्या होती है? सब चीज क्या है? सब चीज कोई है क्या?
नहीं बीएससी में लेके आइए वही जब सब्जेक्ट।
अच्छा सब चीज क्या होती है आप ही बता दो, सब चीज क्या होती है?
अरे मैं कह तो रहा हूं कि लेकर आइए।
अरे सब चीज क्या होती है तो बताओ ना, आप पेपर में लिखोगे सब चीज पे होगी, सब चीज क्या है?
अच्छा सुनिए, आपको मुद्दा महंगाई पे चर्चा करनी है?
सब चीज बताओ क्या है?
नहीं, महंगाई पे आपको महंगाई पे चर्चा करनी है ना?
हाँ तो कीजिए, चलिए आप।
अरे महंगाई पे चर्चा, एक सुन, महंगाई पे चर्चा करनी है आपको?
अरे हाँ आप, आप बोलिए कल महंगाई पे चर्चा होगी और लगातार दस दिन तक चर्चा होगी, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा यही है महंगाई बेरोजगारी।
एक मिनट, एक मिनट, सुन तो लीजिए। अरे सुनो यार, तो
बोलिए आप, हिंदुस्तान जूझ रहा है।
अरे सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए, महंगाई पे चर्चा करनी है या एक्स वाई जेड?
अबे सुन के क्या करोगे आप? बोलने को नहीं तैयार, कह रहे हो सब चीज पे होगी, सब चीज का मतलब ही नहीं पता है।
अरे मैं तो आप आप कान से सुन नहीं पा रहे क्या?
हाँ फिर एक्स वाई जेड महंगाई बेरोजगारी है ना,
मैं कह रहा हूं
अच्छा
एक्स है
महंगाई पे चर्चा करनी
अनुराग जी,
ना वाई ना जेड है ना सब
है, उसके अलावा
अनुराग जी, अनुराग जी, दो जी दो
चीज है, महंगाई और
भी और कोई मुद्दा आपका हो चर्चा
लोग और इंतजार कर रहे हैं,
बेरोजगारी है।
कर, तो
आप थोड़ा शांत होकर के आप आप चाह रहे हैं ना इनके मुंह से सुनना, तो वो बोल रहे हैं अभी, एक मिनट सुन लीजिए।
तो मैं सिर्फ कह रहा हूं कि आप इसको बीएससी में लेकर आइए। मैं तो सिर्फ इतना कह रहा हूं कि आपको महंगाई हो या और भी कोई मुद्दा हो, जो भी ऑपोजिशन का मुद्दा हो, आप अरे, अरे फिर बीच में
अच्छा अच्छा चलो, अच्छा ए, ए, सुन लीजिए मेरी बात सुन लीजिए। तो फिर सरकार, अच्छा चलो हम तो ले आएंगे, फिर सरकार किस लिए होती है?
तो सरकार की कोई ज़िम्मेदारी नहीं है।
तो बीएससी में,
अच्छा सब चीज़ हम ही को करना है। माने महँगाई बेरोजगारी पे हम लड़ेंगे तब आप सुनोगे चर्चा करने के लिए।
अरे बीएससी में डिस्कस तो कीजिए, क्या डिस्कस करना है?
मतलब सरकार को चिंता नहीं है, सरकार का माने एजेंडा ही नहीं है।
नहीं, आपको अगर अगर आपको लगता है कि ये चीज मेरे छूट रही है तो आपको बीएससी, अरे भाई मैं तो सब चीज पर डिस्कस करने के लिए तैयार हूं, खुली किताब की तरह हूं, लेकिन आपको किताब में एक पन्ना पढ़ना है और उसके
वाह वाह वाह, क्या बात कह रहे हो। मतलब हम ही को महँगाई बेरोजगारी के लिए भी हमें लड़ना ही हो तो हमें लड़ना ही है, लेकिन आपको सिर्फ नहीं, आपको सिर्फ सत्ता भोग करना है, चंद लोगों को फायदा पहुंचाना। वाह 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 वाह, क्या बात कर रहे हो।
चलें, अच्छा ठीक,
उसको उस पन्ने को भी
मतलब सरकार सरकार
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक।
पढ़ना नहीं,
की कोई जिम्मेदारी नहीं है
मैं एक बार शांतनु
खाली खाली
चर्चा
गुप्ता जी को चर्चा में
दिखाना है,
करने की भाई।
ला रहा हूं, फिर
पढ़ना नहीं है
वाह
माधवानंद जी के पास जाऊंगा।
आपको।
वाह वाह, बहुत बढ़िया
इसलिए आप,
शांतनु जी, अब मुझे बताइए,
बात है, बहुत बढ़िया बात
गलत है।
विपक्ष
करी आप।
मैं कह रहा हूँ पूरी किताब है, पढ़ो जितना पढ़ना है।
मुद्दा है, विपक्ष का मुद्दा महंगाई, विपक्ष का मुद्दा इकोनॉमी, गैस पेट्रोल डीजल के दाम, आ, खाने की एलपीजी सिलेंडर के दाम, बेरोजगारी, अग्निपथ स्कीम, मुद्दे ऐसे हैं जिन पर चर्चा होनी चाहिए।
बेरोजगारी
लेकिन जो लोग ये कहते हैं कि विपक्ष केवल विरोध के नाम पर विरोध कर रहा है, मोदी है तो विरोध करना है, यह बात सच है या इस सरकार भी कुछ आलोचना से और कुछ चर्चा से बचना चाहती है?
सौरभ जी, मैं आपके दर्शकों के लिए बताना चाहूंगा, जफर भाई ने बताया भी, जब भी कोई पार्लियामेंट सेशन शुरू होता है और हमारे साथ में बहुत सारे लोग बैठे हैं जो पार्लियामेंट में खुद रहे हैं या, या अभी हैं, उसके पहले बिजनेस एडवाइजरी कमेटी होती है, इसमें हर दल के लोग आते हैं जिनका रिप्रेजेंटेशन होता है, उसमें डिसाइड होता है और सील होता है कि क्या तय होगा, सब सबसे चर्चा होती है, बात होती है। उसके बाद ये सामने आके कहना इस पे डिस्कस कर लो, के, केवल ये क्योंकि टीवी में आती है, दिखाना है कि देखिए हम विरोध कर रहे हैं, इसलिए इसलिए मेरे ख्याल से विरोध करने का तरीका हो गया है, क्योंकि पिछले सात आठ साल में चुनावी रूप से बहुत सारे दल बहुत पीछे रह गए हैं। तो सड़क पे आके दंगा करना, पार्लियामेंट में आके हल्ला गुल्ला करना मेरे ख्याल से नई परिपाटी बन गई है। अगर ये जो बत्तीस बिल हैं जो इस बार पेश कर रही है सरकार, उसमें बड़े अच्छे बिल हैं, उसमें कॉर्पोरेटिव सोसाइटी का बिल है, बैंक्रप्सी कोड का बिल है, एस टी एस टी लिस्ट को रिवाइज करने के ऊपर है, प्रेस रेगुलेशन, प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन के ऊपर है, एंशिएंट अपने मॉन्यूमेंट्स के ऊपर है, ट्रैफिकिंग एंटी ट्रैफिकिंग के ऊपर है, कंटोनमेंट बिल है, तो अच्छे बिल हैं।
अच्छा नहीं नया आया, वाह वाह क्या बात। बीजेपी के समय तो होता नहीं था, बीजेपी के समय तो होता नहीं था, आप तो पार्लियामेंट में खड़े ही रहते थे, पार्लियामेंट ही नहीं चलने देते। पहली बार ऐसा हो रहा है क्या हिंदुस्तान के अंदर में? पहली बार ऐसा हो रहा था क्या? आपको अपनी यानी नहीं है। जब यहाँ यूपीए गवर्नमेंट थी तो बीजेपी क्या करती थी, महीने महीने बाद सदन नहीं चलने देती थी।
जब उन पर चर्चा होगी तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे आ सकते हैं। और अभी हमने बजट सेशन खत्म हुआ है, उसमें जब इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट आई थी तो महंगाई पर चर्चा हुई,
याद है आपको कि नहीं याद है? भूल गए आप? कमाल की बात करते हो, अपने समय क्या हो गया कि नहीं ऐसा नहीं होता है,
अनुराग जी अपनी बारी में,
बेरोजगारी
पिछले
अनुराग जी अपनी
पर चर्चा हुई।
समय होता था।
बारी में, अपनी बारी में आप जवाब दे दीजिएगा, कोई बात नहीं, उनकी
ये कैसी बातें करते हैं भैया?
अनुराग, मैं तो बात कर रहा हूं, आप सुन तो
बात तो पूरी हो जाए
नहीं नहीं, आप ही बताओ कैसी बातें कर रहे हैं?
लीजिए, उसके बाद बोलिएगा।
कह रहे कि पहले
थोड़ा सा। नहीं अनुराग
अनुराग जी, अनुराग
नहीं होता था, नया
जी प्लीज ऐसे नहीं,
जी, अनुराग
परिपाटी शुरू हुई है।
ऐसे
जी गलत है, ये
अरे तो
सुन के सुन के सुन
गलत है कि ये
लोहिया जी ने
के सुन के अनुराग जी।
यही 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 तरीका यही तरीका इनकी पार्टियां पार्लियामेंट में करती हैं, यही डिबेट में किसी को बोलने मत दो, चिल्लाने लगो, ना उनकी बात सुन पाए ना हमारी बात सुन पाए, और और, और सत्र खराब हो जाए और ऐसे डिबेट भी खराब हो जाए।
बोला था, जब लोहिया जी ने बोला था जब सड़क सुनी हो जाएगी, जब सड़क पे नहीं नहीं सड़क पे लोग निकलना बंद कर देंगे तो पार्लियामेंट सुनी हो जाएगी, या सड़क सुनी हो जाएगी तो पार्लियामेंट आवारा हो जाएगी। ये उन्होंने बोला था, शायद आप भूल गए इस बात।
लेकिन सौरभ भाई अच्छी बात है, ओम बिरला जी की तारीफ करनी होगी कि इस सब के बावजूद भी पिछले तीन साल में हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी रही है लोकसभा की। राज्यसभा में ऐसा नहीं हो पाया क्योंकि राज्यसभा में शायद विपक्ष थोड़ा भारी है। राज्यसभा की प्रोडक्टिविटी बजट सेशन में तो ठीक रही, पचानवे निन्यानवे परसेंट रही, लेकिन पहले वो साठ परसेंट सत्तर परसेंट रही है। लेकिन लोकसभा में प्रोडक्टिविटी पिछले तीन साल में मेरे ख्याल से अभी तक की काफी कई दशकों में अच्छी प्रोडक्टिविटी।
नहीं, वो उस प्रोडक्टिविटी पर भी सवाल उठाता है ना विपक्ष। जब आप वो कहते हैं कि जब सरकार बिल पर चर्चा कराएगी नहीं, स्क्रूटनी के लिए किसी कमेटी को भेजेगी नहीं, आपके पास मेजॉरिटी है, आप पास कराते जाएंगे तो प्रोडक्टिविटी तो बढ़ जाएगी, लेकिन क्या वो तरीका ठीक है?
नहीं, चर्चा के लिए तो सौरभ भाई, चर्चा के लिए तो सदन में बैठना पड़ेगा।
तो मतलब ये देखिए, इसको तो मतलब ही नहीं है ना जनता की समस्या के समाधान पे बात हो।
अगर आप हर बात पे वॉकआउट करेंगे, ऐसा ऐसा इशू जो अभी केवल न्यूज़पेपर का इशू है, टीवी डिबेट का इशू है, आप चाहेंगे वो टीवी डिबेट के सारे इशू पार्लियामेंट में भी डिस्कस हो, ऐसा नहीं हो पाएगा, ऐसा नहीं हो पाएगा।
मान लीजिए, मान लीजिए, सुनिए, मान लीजिए कि कमेटी बिज़नेस कमेटी बैठी, हम एक परसेंट आपकी बात मान लें, फिर सरकार की ज़िम्मेदारी नहीं बनती है कि देश की जनता के जो असली मुद्दे उस पर चर्चा कर लें हम।
पार्लियामेंट का एक जो बड़ा काम है वो लेजिस्लेटिव प्रोसेस भी है, जिससे नए लेजिस्लेशन बने और जो जो जिस क्षेत्रों में लेजिस्लेट नहीं हो पाया उनको लेजिस्लेट किया जाए।
अगर हमने मान लो, हम आप मान लो विपक्ष से चूक हो गई, मान लिया आपकी एक परसेंट के लिए, तो आप किस लिए सत्ता में फिर?
तो मेरे ख्याल से और ये लोग देख भी रही हैं, जनता में भी असर जा रहा है। सारे न्यूज़पेपर आप लोग बताते हैं कि जब एक घंटे की एक पार्लियामेंट नहीं चलती है, एक दिन की पार्लियामेंट नहीं चलती है, तो कितने पैसे, कितना पैसा खराब
आप भी तो सत्ता में हैं जनता की समस्या के समाधान के लिए। क्या आप सिर्फ़ विपक्ष से आशा करते हैं विपक्ष बोलेगा और आप कुछ नहीं करेंगे?
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
होता है, तो जनता के पास वो भी मैसेज जा रहा है।
माधव आनंद जी बताइए जरा, इस स्टैंड ऑफ का जिम्मेदार कौन है? और ये ऐसा नहीं है कि केवल इस सत्र में हम देख रहे हैं, ये तो अब एक परिपाटी सी बन गई है, ऐसा लग रहा है।
जवाब
पहले दिन से हंगामा आखिरी दिन तक, और कई बार तो कई बार तो सत्र पूरा भी नहीं हो पाता, उससे पहले ही जो है सत्र जो है खत्म करना पड़ता है।
सौरभ जी देखिए, सदन चलाना सरकार की जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी विपक्ष की है।
कौन करते हैं? सत्र खत्म कौन करते हैं? आपने आपने पढ़ा कि नहीं?
अगर सभी पॉलिटिकल लीडर्स अगर सकारात्मक सोच के साथ सदन में आएंगे तो निश्चित रूप से संवाद भी होगा, वाद विवाद भी होगा और चर्चा भी होगा।
आपने सुना कि नहीं? चीफ जस्टिस रमणा ने क्या कहा? रमणा ने कहा कि पार्लियामेंट में बिल पास होते हैं विदाउट डिस्कशन।
लेकिन विपक्ष के लोग विरोध के लिए अगर विरोध करेंगे, मैं मानता हूं कि कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो सदन में चर्चा होनी चाहिए, जैसे महंगाई की मुद्दा की बात कर रहे हैं, अग्निपथ योजना की बात कर रहे हैं, जो भारतीय अर्थव्यवस्था की हालात हैं उसकी बात कर रहे हैं, लेकिन सरकार तो हर विषय पे चर्चा करने के लिए तैयार है।
ये आपने पढ़ा कि नहीं? रमणा साहब चीफ जस्टिस क्या कह रहे हैं? लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा है ना चर्चा नहीं होती है।
लेकिन पहले दिन से ही जिस तरह ये लोग हंगामा कर रहे हैं, अभी लंबा सत्र चलना है, सत्र की शुरुआत तो आज हुई है, अभी पूरा लगभग मिड अगस्त तक ये सत्र चलना है, तो इनको थोड़ा सा धैर्य रखने की आवश्यकता है।
क्या कह रहे हैं? चीफ जस्टिस कह रहे हैं।
और मैं सरकार से भी आग्रह करना चाहता हूं कि जो विपक्ष के मुद्दे हैं वो देश का मुद्दा है। महंगाई पे चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए, अग्निपथ योजना पे चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए? अगर जिन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आप अग्निपथ योजना लेके आए हैं, अगर उन वही लोग उन लोग भयभीत हैं, उनके कुछ एप्रीहेंशन है, कंसर्न है, तो उस कंसर्न को दूर करने की भी आवश्यकता है। और मुझे लगता है सरकार खुले दिल से इस पे बहस करावे, और सरकार चाहती भी, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कितनी अच्छी बातें कही कि सदन बना ही है संवाद के लिए, वाद विवाद के लिए, लेकिन संवाद तो हो, चर्चा तो हो, चर्चा की शुरुआत तो हो। लेकिन विपक्ष, मुझे लगता है विपक्ष नकारात्मक सोच से जब सदन में पहुंचता है, चाहता ही यह नहीं है कि बहस हो।
ठीक है,
जो बिल पास होने हैं, स्वाभाविक है सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो बिल पास होनी चाहिए, लेकिन बिल पे भी प्रॉपर चर्चा हो, उसमें बहुत सारे जब चर्चा होगी तो बहुत सारे अच्छी बातें आएंगी, हो सकता है सरकार उसको एडॉप्ट भी कर ले, या विपक्ष को भी समझने की आवश्यकता है।
नकारात्मक है और सत्ता पक्ष क्या कर रहा है? सत्ता पक्ष महंगाई बेरोजगारी पे और अग्निपथ पे चर्चा नहीं कराना चाहता तो सत्ता पक्ष अच्छा है, विपक्ष ही नकारात्मक है। क्या बात करो सर?
विरोध के लिए विरोध ना करें, देश की जनता
केतकर साहब, केतकर साहब, केतकर साहब को वो बीच में कुछ कह भी रहे थे।
चर्चा करवाना चाहते हैं चर्चा नहीं है
चाहती है कि सदन सुचारू रूप से चले।
ठीक, ये पहली जिम्मेदारी आप कह रहे हैं, ये विपक्ष की ज्यादा जिम्मेदारी आज के माहौल में।
तो हम नकारात्मक हो गए।
ठीक है केतकर साहब,
मैं मैं जवाब दे दूं, मैं जवाब दे दूं।
दोनों की जिम्मेदारी है, दोनों की जिम्मेदारी है, लेकिन विपक्ष जिस तरह नकारात्मक रवैया अपना रही है
all right,
सीधी बात है, चीफ
उससे सदन नहीं चल पा रहा है।
okay okay okay,
justice Ramana ने भी कहा है कि बहुत सारे बिल पास हो रहे हैं, बहुत सारे बिल पास हो रहे हैं चर्चा के बिना।
सदन चले, ये दोनों की दोनों पक्ष के तरफ से कोशिश होनी चाहिए।
ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये चीफ जस्टिस कह रहे हैं।
और जिस तरह से हमने देखा एग्रीकल्चरल बिल पास किया और बाद में फिर विड्रॉ किया, उसमें कोई चर्चा नहीं हुई। जब विड्रॉ किया तब भी चर्चा नहीं, जब पास किया तब भी चर्चा नहीं। बहुत सारे बिल ऐसे हैं कि जो स्टैंडिंग कमेटी के पास जानी चाहिए, वो स्टैंडिंग कमेटी के लिए भी तैयार नहीं होते। तो बिल स्टैंडिंग कमेटी के पास जाने के लिए तैयार नहीं, चर्चा के लिए तैयार नहीं, पास तो होते रहते हैं। इसका मतलब यह है कि चर्चा कौन नहीं चाहता है? विरोधी दलों को क्या फायदा है चर्चा न करने से?
मैं जरा जवाब दे दूं इसका जरा गौरव जी,
विरोधी दल चाहते हैं कि मुद्दे सब रखे रखे रखना चाहिए स्पीकर के सामने, लेकिन होता नहीं है।
एक,
वो कौन नहीं होता है?
मैं मैं
हमारा थोड़ी स्पीकर रहता है,
जफर साहब को ले लें स्क्रीन पर।
जरा सा जवाब दे देता हूँ।
स्पीकर विरोधी दलों का नहीं है ना।
केतकर साहब, आप भी जानते हैं कि जिस जिस बिल पे आप लोग आप लोगों की सहमति हुई डिस्कस करने की, चर्चा करने की, डिसरप्ट ना करें, सदन को चलने देंगे, ऐसी आपसे सहमति आपने कर ली कि हाँ आप आपस में आपने अपोजिशन में वो सारे बिल पे चर्चा हुई।
फिर बताओ ना मुझे एग्रीकल्चर बिल कैसे, आपके सामने एग्रीकल्चर बिल है कि नहीं?
आपको याद दिलाना चाहता हूँ यूपीए का कार्यकाल, नहीं यूपीए के तेरह बिल पास हो गए एक बिना डिस्कशन के, बिना डिस्कशन के एक दिन में तेरह बिल पास हो गए, आपको याद तो होगा।
जफर भाई, एग्रीकल्चर बिल देखा कि ना आपने? आप थे, आप सदन में थे, एग्रीकल्चर बिल जब विड्रॉ किया, जफर भाई आप सदन में थे, एग्रीकल्चर बिल के ऊपर क्या चर्चा हुई?
नहीं नहीं हमने देखा, हम थे हम सदन में, उसमें नहीं विड्रॉ किया, इसकी वजह से थोड़ी आज आज एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर बिल को एग्रीकल्चर बिल में सभी लोग के सर्वसहमति से पास हुआ था, लेकिन आप चर्चा हर जगह पर होती है, हर हर चर्चा में भाग लोग लेते हैं, आपके यहाँ से भी बहुत लोग भाग लेते हैं, लेकिन विड्रॉ किया हम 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 किसानों को, जैसा आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा, उसके अच्छे गुण जो जिसके गुणगान आप गाते रहते थे उसको हम समझाने में असमर्थ रहे, तो हमने उनके उनकी बात मान ली।
विड्रॉ किया तब क्या चर्चा हुई? कौन से कौन से बिल पे आजकल चर्चा होती है? और फिर बाद में विड्रॉ क्यों किया? और विड्रॉ किया विड्रॉ किया तो बताया क्यों नहीं, क्यों किया? लेकिन आपने विड्रॉ किया तब बताया क्यों नहीं? आपने जब विड्रॉ किया, आप कहते हैं जो बिल पास हो गया, जब बिल पास होता है तो जब आप विड्रॉ करते हैं, यूनिलैटरली आपने विड्रॉ कर दिया, तो उसकी चर्चा होनी चाहिए। उसकी चर्चा क्यों नहीं की आपने? बिल विड्रॉ क्यों किया इसके लिए बारे में?
यूनिलैटरली कहाँ किया? आप सब लोगों ने डिमांड नहीं किया और हमारे किसान भाई बहनों ने डिमांड किया, जिनके लिए हमने किया, जिनकी जिनकी जिनके लिए हमने किया, जिनके बेहतरी के लिए किया, उन, उन्होंने मना किया तो हमने कर लिया।
क्योंकि आप चर्चा नहीं चाहते, आप चर्चा चाहते हैं, डिस्कशन चाहते हैं और डिसरप्शन नहीं चाहते। आप डिसरप्शन नहीं चाहते तो चर्चा हो सकती थी।
लेकिन ये कहना तो स, ये तो सही नहीं होगा कि हमने डिस्कशन नहीं किया, हमने उस पर बहुत चर्चा की।
जब बिल विड्रॉ किया, जब बिल विड्रॉ किया तब चर्चा क्यों नहीं की? क्योंकि आप चर्चा नहीं चाहते, आप चर्चा चाहते नहीं, आप बिल सिर्फ पास करना चाहते हैं।
अरे भाई बिल छोड़िए, आप आप जरा यूपीए के कार्यकाल में आइए, जरा आप अपने कार्यकाल में आइए और बताइए कि कितने बिल बिना डिस्कशन के पास किए।
विरोधी दलों को, लोगों को सस्पेंड करो, बाहर जाओ।
नहीं, आपको पता है ना कि कितने बिल आपने सर्कुलेट किए और पास कर दिए बिना चर्चा के यूपीए में, तेरह बिल एक दिन में।
हम डिस्कशन जब चाहते थे, मांग कर रहे थे,
वो अभी कह रहे थे कि सुने जफर साहब, जफर
आप तो आपको तो कुछ
आपने
साहब, जफर साहब,
कहने का तरीका
आपने इतने
केतकर
मतलब कोई आप ऐस
बिल आजकल पास कर दिए हैं।
साहब अभी याद दिला रहे थे, केतकर साहब अभी याद दिला रहे थे कि चीफ जस्टिस ने अभी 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 कहा है राजस्थान में कि बहुत सारे बिल बिना स्क्रूटिनी के पास हो रहे हैं, इस पर उन्होंने भी सवाल उठाया।
आप आप
देखिए, हम, हमने ये कहाँ कहा कि पास नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आप आप एक मिनट, नहीं, अगर आप
और स्टैंडिंग कमेटी के पास नहीं भेजते, सिलेक्ट कमेटी के पास नहीं भेजते। सबसे कम बिल अभी स्टैंडिंग कमेटी
केतकर साहब एक मिनट जवाब ले
आप
और सिलेक्ट
लें,
आप होस्टेज
कमेटी के पास जाते हैं।
जवाब ले लूं केतकर साहब एक मिनट।
बना देंगे पूरे पार्लियामेंट को तो
पहले पहले के पार्लियामेंट का हिसाब देखो, आप पहले पार्लियामेंट का
केतकर साहब प्लीज एक मिनट जवाब ले लूं इस बात का।
पूरे पार्लियामेंट को आप होस्टेज बना देंगे।
हिसाब देखो, आप पहले पार्लियामेंट का हिसाब देखो, यूपीए के जमाने के पार्लियामेंट का हिसाब देखो, कितने बिल स्टैंडिंग कमेटी के पास गए, सिलेक्ट कमेटी के पास गए, सब रिकॉर्ड है, वो रिकॉर्ड देखो आप,
सुनिए जरा सा, अरे आप, आपके पास कुछ कहने के लिए नहीं। यूपीए के जमाने का हिसाब किताब देखिए, कार्यकाल में प्रोडक्टिविटी देखिए, एफिशिएंसी देखिए, और उसके बाद आपको एहसास हो जाएगा कि आपने गलत तरीके से कई बिलें पास किए हैं।
आप पूरा हिसाब करो ना, आप ही देखो ना, मुझे क्यों पूछ रहे हो?
लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि ना हिसाब मेरे पास है ना, मेरे पास हिसाब है, क्या हिसाब करूं, मेरे पास हिसाब है।
अरे सिलेक्ट कमेटी और स्टैंडिंग कमेटी के लिए आप भेजने के लिए तैयार नहीं होते।
आपको, आपको, आपको मैं, आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जाके हिसाब करने का कोशिश कीजिए, आपको दिखेगा कि आपकी एफिशिएंसी लेवल कितना कम थी, प्रोडक्टिविटी कितना कम थी, हाउस में टैक्स पेयर्स का पैसा कितना आप बर्बाद कर रहे थे उस वक्त, और आज भी वही करना चाह रहे हैं। लेकिन मैं ये आपसे बताना चाह रहा हूं कि
अच्छा, मैं अभी आपको एक ट्वीट दिखाऊंगा
अभी पैसे की बात मत
कोई भी
स्क्रीन पर जब आ जाए
करो, आप
चर्चा
वो तैयार हो जाए ट्वीट।
स्टैंडिंग कमेटी और सिलेक्ट कमेटी के पास
आपने चाहा,
मैं एक सेकंड सर, सर एक सेकंड सर, देखिए देखिए एक ट्वीट केतकर साहब आपके लिए, आपको इस पर जवाब देना पड़ेगा।
बिल भेजने
जयराम रमेश जो है उनका एक ट्वीट है, उन्होंने अब से लगभग तीन घंटे पहले जब सारा हंगामा हो गया उसके बाद किया था। Today the opposition led by the Congress got the Rajya Sabha adjourned for the day on the urgent issue of continuing intolerable increase in prices of essential commodities on which a discussion was denied. यानी कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में आज विपक्ष ने राज्यसभा को स्थगित करा दिया, जो कि मांग थी हमारी कि हम बढ़ती कीमतों पर चर्चा कराएं और इस पर डिस्कशन नहीं होने दिया।
अरे भाई टू सिक्सटी सेवन का नोटिस है, पहले चर्चा करो,
डिस्कशन नहीं कराया, आपने आरोप लगाया सरकार के ऊपर, और आप वो नहीं, और वो इस बात का क्रेडिट ले रहे हैं कि हमने एडजर्न करा दिया।
चर्चा, लेकिन टू सिक्सटी सेवन का नोटिस है, उसके बारे में बोलो आप।
मैं ये नहीं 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 वो तो आप बोल रहे हैं
जब टू सिक्सटी सेवन का नोटिस आते है आप बोल सकते थे ना।
केतकर साहब, वो तो आप बोल रहे हैं, लेकिन जयराम रमेश, मेरा मेरा एक सवाल है, नहीं नहीं मेरा आपसे एक सवाल है सर, प्लीज मेरा एक सवाल सुन लीजिए।
नहीं नहीं, आपने नहीं बोला उसके बारे में, आपने टू सिक्सटी सेवन मना कर दिया।
आपने कहा सरकार हमारी मांग थी,
और, और हमारी बात सुनते और हमारी बात सुनने से आप एडजन करते हैं क्या, ये बताओ मुझे। हमारी बात सुनने से आप एडजन करते हैं?
वो तो क्रेडिट ले रहे हैं, वो क्रेडिट ले रहे हैं, बट अरे केतकर साहब प्लीज मेरी बात सुनिएगा, मेरा सवाल सुन लीजिएगा।
इतना, इतना रिस्पेक्ट देते हैं हम आपको, इतना रिस्पेक्ट आप हमको देते हैं क्या कि हम मांगे एडजन करो तो आप एडजन कर देते हैं?
आपने कहा आपकी मांग थी महंगाई पर, महंगाई पर चर्चा हो, सरकार ने नहीं होने दी चर्चा, लेकिन आपकी इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप एडजर्नमेंट का क्रेडिट लेंगे,
हमने कहा कि एडजन करो, समझो कि हमने कहा एडजन करो तो आप एडजन करते हैं, तो हमारी बात सुनते हैं क्या आप?
नहीं तो इसका मतलब कि एडजर्न कराना,
हमने एडजर्नमेंट की डिमांड की है तो आप एडजन करते हैं, ऐसा आप कह रहे हैं, तो हमारी डिमांड है टू सिक्सटी सेवन के डिस्कशन करो, वो क्यों नहीं करते?
मैं नहीं कह रहा हूं, जयराम रमेश कह रहे हैं
और हमारी डिमांड पे चलता है क्या पार्लियामेंट?
सर, मैं नहीं कह रहा हूं, जयराम रमेश कह रहे हैं कि हमारी वजह से एडजर्न हो गया।
अरे वो कौन कह रहा है? नहीं, मैं, मैं पूछ रहा हूं कि कौन डिमांड करता है, डिमांड एक्सेप्ट कौन करता है, डिमांड करता कौन है, डिमांड एक्सेप्ट कौन करता है, चर्चा करने को कौन चाहता है, चर्चा नहीं करने को कौन चाहता है, ये सब है ना रिकॉर्ड पे।
सर,
सिलेक्ट कमेटी पे नहीं जाते, स्टैंडिंग कमेटी पे नहीं जाते, ये सब रिकॉर्ड में है ना।
सर उन सब विषयों पे बात हो गई, आपने अपनी बात कही, इन्होंने जवाब दिया, मैं उसकी बात नहीं कर रहा।
वो रिकॉर्ड देखो ना, वो रिकॉर्ड मैंने नहीं बनाया।
बात केवल इतनी है, बात केवल इतनी है, मान लीजिए आपने चर्चा की मांग की, इन्होंने चर्चा नहीं होने दी, तो उसके बाद वहां पर इतना हंगामा होगा कि वो एडजर्न करना पड़ेगा और फिर उसका क्रेडिट ले रही है कांग्रेस पार्टी।
लेकिन आप कह सकते थे, आप कह सकते थे चर्चा होगी, आप कह सकते थे चर्चा होगी, एडजर्न नहीं होगा, कह सकते थे आप।
जयराम रमेश कह रहे हैं कि हमारी मांग नहीं मानी तो हमने एडजर्न करा दिया। मतलब अगर चर्चा नहीं, अगर आपके मुताबिक, अच्छा इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपके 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 मन मुताबिक चर्चा नहीं होगी तो आप आप सदन नहीं चलने देंगे, आप एडजर्न कराएँगे।
आपने नहीं कहा, आपने एडजर्न कर दिया, मतलब आपने विरोधी दलों की मांग इसका मतलब ये हुआ कि आप चाहते थे कि चर्चा न हो और चर्चा नहीं हुई।
केत, केतकर साहब, इसका मतलब यह है ना कि अगर आपके मुद्दे पर चर्चा नहीं होगी तो सदन नहीं चलेगा, आप नहीं चलने देंगे।
एक सीधी सी बात है, हम सदन चलाना चाहते हैं, सदन नहीं चलने से हमको कोई फायदा नहीं है, सदन चलने से हम मुद्दे रख सकते हैं, सदन चलेगा तो लोगों के पास जाएगा ये मुद्दा कि हमने ये मुद्दे उठाए थे, तो हमको क्या फायदा है डिस्टर्ब करने में? इसका
केतकर साहब,
नहीं,
सीधा जवाब नहीं है आपके पास।
गॉट अर्जेंट का मतलब क्या होता है?
मैं आपके साथ हूं कि चर्चा होनी चाहिए आपके मुद्दों पर भी, लेकिन जो जयराम रमेश ने कहा है वो कुछ और कह रहा है। वो ये कह रहे हैं कि हमारी मांग नहीं मानी इसलिए हमने सदन नहीं चलने दिया, और वो इस और वो और वो इस बात का श्रेय लें, इस बात का श्रेय लेना कि हमने पार्लियामेंट नहीं चलने दी पूरे दिन के लिए।
अरे मैं क्या कह रहा हूँ, वो, वो एडजर्नमेंट मांग रहे थे तो, तो वो,
एक मिनट,
वो एडजर्नमेंट मांग रहे थे, अरे मुझे वो एडजर्नमेंट मांग रहे थे और आपने एडजर्न कर दिया, मतलब चर्चा नहीं चाहते थे आप।
हम्म, बोलिए जफर इस्लाम, क्या क्या कहेंगे अभी आप जयराम रमेश के ट्वीट पर?
उन्होंने, आप उनकी डिमांड मानते हैं क्या हमेशा? आप उनकी डिमांड हमेशा मानते हैं क्या?
देखिए, वो एडजर्नमेंट, सुनिए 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 सुनिए, adjournment adjournment got adjourn, got adjourn मतलब क्या?
आप उनकी डिमांड हमेशा मान के चलते हैं क्या? पार्लियामेंट और ये हाउस कौन चलाता है? हाउस, हाउस, हाउस कांग्रेस का व्हिप नहीं चलाता है, हाउस कांग्रेस का व्हिप नहीं चलाता है,
हमने चलने नहीं दिया, फाइनली हाउस को चलने नहीं दिया, यही मतलब उनको कि लेड बाई, लेड बाई क्या चीज लीड किया आपने? आपने क्या लीड किया? वही डिसरप्टिव अप्रोच जो था, फोर्सेस जो थे वहां उनके जो एमपीज, उनको लीड किया कांग्रेस ने अपोजिशन भेज के, जो जिनका डिसरप्टिव अप्रोच था, वही तो लिख रहे हैं वो।
कांग्रेस का व्हिप, कांग्रेस का व्हिप रिक्वेस्ट कर सकता है, उसका वो अधिकार है, कांग्रेस के व्हिप का वो अधिकार है रिक्वेस्ट करने का, और वो उन्होंने किया होगा मैसेज, वो सवाल नहीं है।
नहीं कि led by Congress got adjourn, मतलब आपने इतना डिसरप्ट कर दिया कि मजबूरन हाउस में, हाउस में Business ट्रांजैक्ट करने के लिए ना कि लड़ाई झगड़ा के लिए।
सवाल ये है कि एडजर्न कौन कर सकता है? व्हिप कर सकता है।
हाउस, हाउस, हाउस में तो Business ट्रांजैक्ट करना है, Business होना है ना।
बिल चर्चा करके, बिल चर्चा करके पास कर सकते हैं, रिजेक्ट भी कर सकते हैं।
लेकिन आप तो वहां पर कह रहे हैं कि मैं तो कांग्रेस पार्टी ने इसमें लीड लिया डिसरप्शन करने में और हंगामा करने में और एडजर्न करा दिया।
हर एक बिल पास करने के लिए नहीं आता है, बिल रिजेक्ट भी हो सकता है।
ये क्या कौन सी बात है भाई? एडजर्न इसलिए होता है कि जब आप डिसरप्ट करते हैं पार्लियामेंट को, आप होलिगनिज्म करते हैं, आप हंगामा करते हैं, स्लोगन करते हैं, जब आप नहीं चाहते Business हो तो एडजर्न होता है।
चर्चा करने के बाद बिल रिजेक्ट भी हो सकता है, पास भी हो सकता है और स्टैंडिंग कमेटी के पास जा सकता है, सिलेक्ट कमेटी के पास जाता है। आपने इसका कुछ नहीं करते आप।
चलिए ठीक है, ये ट्वीट तो अपनी जगह पर। अब सवाल ये है जो नहीं
जो सिलेक्ट कमेटी में जाने के लायक होता है जाता है।
सर एक मिनट, अब आप आपने अर्जुन राम मेघवाल जी की का जिक्र करते हुए कहा था, उन्होंने कहा हम सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं। उनका तो स्टेटमेंट हमने सुनाया अभी, उन्होंने ये कहा कि विपक्ष गैर जरूरी मुद्दे सदन के अंदर उठाना चाहता है। आपके हिसाब से इनके जो मुद्दे उठाना चाहते हैं वो गैर जरूरी हैं? जफर साहब, ये मंत्री जी कह रहे हैं।
कौन से
बता दीजिए, मैंने पूछे
महंगाई, बेकारी,
देखिए, मैं नहीं,
बेरोजगारी गैर जरूरी,
महंगाई,
आप अगर इनके
महंगाई गैर जरूरी है,
ये महंगाई इंपॉर्टेंट इशू नहीं है।
इनके अलग अलग आप देखिए, पोस्टर्स देखिए, आप पुराने अभी वीडियो निकाल के पुराने देखिए, कोई अपने कोई अपने अपने प्रदेश का लेके इशू हंगामा करता है, कोई अप, कोई आ, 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 पंजाब को लेके, तो कोई उड़ीसा को लेके, तो कोई किसी को लेके, कोई तेलंगाना को लेके, कोई ना कोई इशू उठा के ये सिर्फ हंगामा करते हैं, पोस्टरबाजी करते हैं।
अग्निपथ अग्निपथ योजना जो आपने लागू की है ये क्या जरूरी है? अरे ये भी गैर जरूरी मुद्दा है। माने सारे मुद्दे गैर जरूरी हैं। जो जनता से सीधे संबंधित मुद्दे हैं वो भारतीय जनता पार्टी के लिए गैर जरूरी हैं। तो ये ये ऑफिशियल बयान मान लिया जाए भारतीय जनता पार्टी का कि भाई महंगाई, बेरोजगारी ये सब गैर जरूरी मुद्दे हैं। बोल दीजिए गैर जरूरी मुद्दे हैं, जनता सुन रही है।
हकीकत यह है कि देखिए, जो बिजनेस जो डिस्कस करना है, चाहे कोई देखिए कोई भी जनता की चीज जरूरी है, जनता के लिए ही सरकार है, जनता आपको मानती तो आपको कहें, आपको हराती थोड़ी।
अरे जनता सुन रही है, बोल दो गैर जरूरी मुद्दे हैं, इनकी बहस की कोई जरूरत नहीं है। अरे बोल दीजिए ना प्रभु, क्या दिक्कत है? अरे इधर उधर घुमा रहे हो, इसे सीधा बोल दीजिए। अरे जनता के मुद्दे की तो बात हो रही है कि महंगाई, बेरोजगारी, महिला अत्याचार, अर्थव्यवस्था, अग्निपथ, ये सब गैर जरूरी हैं।
अरे भाई जनता आपको हराती है, हराती है कि नहीं बताइए? अगर आप जनता की मुद्दा उठाते तो हराती है आपको। नहीं, महंगाई और छोड़िए, महंगाई पे तो हम बार बार उस पर काम कर रहे हैं।
तो जरूरी मुद्दे क्या हैं? एलआईसी बेचना जरूरी मुद्दे क्या हैं?
दुनिया में सबसे बेहतर हालात हिंदुस्तान के हैं, उसके बावजूद अगर आपको लगता है कि आपको
एयरपोर्ट नहीं नहीं पोर्ट को प्राइवेटाइज करना, एयरपोर्ट को
जनता आपको सात
डिस्कस करना है तो करेंगे डिस्कस,
प्राइवेटाइज करना, ये ये नहीं ये जरूरी मुद्दे हैं।
जनता आपको हरा रही
लेकिन आप डिसरप्ट आप आप डिसरप्टिव अप्रोच तो मत रखिए।
तो इन्हीं मुद्दे को उठाना है, मतलब जनता के मुद्दे को नहीं उठाना है।
आप आप
कमाल की बात
चलिए एक एक बार जरा अनुराग जी की
आप ऐसे फोर्स तो
जरूरी मुद्दे
बात सुन लें,
मत बनिए कि वहां पर
हो गए, मुझे लग रहा है
एक बार अनुराग जी की आवाज आ
आप काम नहीं करने देंगे।
जरूरी मुद्दे हो गए।
जाए। जफर साहब जरा सुनिएगा। हाँ बोलिए अनुराग जी।
नहीं नहीं, रेलवे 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 देखिए देखिए इनके लिए इनके लिए जरूरी मुद्दे हो गए। इनके लिए जो गैर जरूरी है, माने जनता की रोजगार की बात करो गैर जरूरी मुद्दा है, महंगाई की बात करो गैर जरूरी मुद्दा है, अग्निपथ की बात करो गैर जरूरी मुद्दा है, अर्थव्यवस्था की बात करो देश की गैर जरूरी मुद्दा है, महिला अत्याचार की सम्मान की बात करो मुझे लगता है गैर जरूरी है। तो आपके लिए जरूरी क्या है? एलआईसी बेचना आपके लिए जरूरी क्या है? रेलवे बेचना आपके लिए जरूरी क्या है? एयरपोर्ट और पोर्ट को प्राइवेटाइज कर देना, ये जरूरी मुद्दे हैं। माने ये जरूरी मुद्दे आपको दिखाई दे रहे हैं क्या, ये बता दीजिए। तो आप जरूरी गैर जरूरी मुद्दों को ही कम से कम डिसाइड कर दीजिए जनता के बीच में क्या है।
मैं बताऊं जरा, जवाब दे दूं आप इसका? नहीं नहीं, आपको जवाब दे दूं तो आप सुन लीजिए जवाब जरूरी क्या है।
या ये बोल दीजिए जुमलेबाज बोलना ये नहीं नहीं ये नहीं नहीं जुमलेबाज बोलना ये जरूरी है, इसको पार्लियामेंट्री सबसे हटाना ये जरूरी है कि जुमलेबाज हम बोल देंगे तो आप पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग से हटा देंगे, ये जरूरी मुद्दा है।
नहीं, अरे तो सुन तो लीजिए जवाब, अभी आपने सवाल उठाए तो सुन लीजिए।
चलिए ठीक है, जवाब जवाब
आइए इसी पे बहस करते हैं,
अरे तो सुन तो
समय कम रह गया। हाँ जवाब
जुमलेबाजी पे,
लीजिए।
जब
ये जरूरी मुद्दा है मुझे लगता है।
आज आज देखिए, दुनिया में दुनिया में अनुराग जी जरा सा पढ़ के आइए, दुनिया के आज जिस तरह के हालात है उसमें सुनिए सुनिए, अभी जरा बीच में नहीं बोल रहा था, उस हालात में आप जरा जो महंगाई के बारे में कह रहे हैं, महंगाई का कर्व दूसरे दुनिया में जाके दूसरे देशों में देखिए कैसा कर्व चल रहा है।
हाँ, डीजल पेट्रोल पे ही बोल दे रहे हैं। अच्छा, अरे हम तो विश्व गुरु हैं, दुनिया की बात क्या कर रहे हो?
अरे तो आज यहाँ सबसे बेहतर हालत है, आज महंगाई कंट्रोल में है और आगे फॉरवर्ड कर्व देखिए, बाकी जहां अपवर्ड है यहाँ पर डाउनवर्ड कर्व है।
अच्छा, और रुपया पतला हो रहा है, वो रुपया पतला हो गया, रुपया पतला हो गया। अरे भैया रुपया पतला हो रहा है, अरे रुपया, अच्छा, और रुपया भी कंट्रोल में है,
तो अरे रुपया से क्या, रुपया तो सब क्या कहे आपको, आप देखा है, आपने देखा है कि आपका पाउंड कितना रुपया के अगेंस्ट डिप्रिशिएट किया है?
वो भी कंट्रोल में है, सब कंट्रोल में है, महंगाई कंट्रोल में, बेरोजगारी कंट्रोल में, अर्थव्यवस्था कंट्रोल में, रुपया पतला हो रहा है वो भी कंट्रोल क्या बोल रहे हो, कुछ भी बोले जा रहे हो, कुछ सोच के बोलो।
आपने देखा है क्या आपने आपने देखा है कि यूरो कितना डिप्रिशिएट किया है? आपने देखा है सिंगापुर का एक डॉलर कितना डिप्रिशिएट किया है?
अस्सी रुपए अस्सी रुपए अस्सी रुपए, फिर सिंगापुर चले जा रहे हो, सिंगा तो क्या श्रीलंका से कंपेयर कर रहे हो क्या?
आपने देखा है कैनेडियन डॉलर कितना डिप्रिशिएट किया है? आपने देखा है कि दुनिया की और करेंसी कितना डिप्रिशिएट की है?
तो ये कहोगे श्रीलंका से हम बेहतर हैं, फिर कहोगे हम पाकिस्तान से बेहतर हैं, फिर सिंगापुर उस पर चले गए।
इसलिए कि रुपया नहीं डिप्रिशिएट हो रहा है, ये आपको बता रहे हैं। आप बेवकूफी वाला सवाल करें।
मैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ प्रभु, आप तो हिंदुस्तान की बात करने थे।
डॉलर जो है वो बढ़ रहा है, डॉलर राइजिंग है, उसके अगेंस्ट में सारी करेंसी गिरी है, कोई एक्सेप्शन नहीं है।
फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनेगी, नया भारत बनेगा, डिजिटल भारत बनेगा, हर एक को रोजगार बढ़ेगा, मिलेगा और भारत एकदम सबसे विकासशील देश होगा और विश्वगुरु बन जाएगा।
लेकिन इंडिया के अगेंस्ट बहुत सारी करेंसी जो है इंडिया अप्रिशिएट की है। तो ये आप जरा देखिए जाके, बेवकूफी वाला सवाल मत कीजिए, कम से कम थोड़ा पढ़
ये विश्वगुरु बनाते बनाते आप कंपेयर करने लगे, सिंगापुर चले गए,
अच्छा एक मिनट शांतनु जी,
के आइए, नॉलेज लेके
श्रीलंका चले गए,
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, चलिए शांतनु जी, शांतनु जी, शांतनु जी, शांतनु,
आइए और हालात को सही समझिए, उसके बाद बात कीजिए तो समझ में
पढ़ के आओ, पढ़ के आओ।
बाकी मेहमानों से एक मिनट की दरखास्त, मैं एक रिएक्शन ले लूं।
आएगा।
शांतनु जी देखिए, जो बहस, जो, जो, जो मुद्दा समझ में आ रहा है वो ये कि सरकार ये चाहती, सरकार ये चाहती है कि सदन बनाए कानून बनाने के लिए, बिजनेस ट्रांजैक्ट करने के लिए।
अरे पढ़ के आप कुछ पढ़ते उड़ते है नहीं, खाली आके यहाँ पर वही जो है मुरैठा डाल के लड़ाई झगड़ा करने का आदत है जो सदन में कर रहे हैं तुम्हारे लोग।
वो हमें 32 बिल हमने इस, इस बार सदन में रखने हैं, उन, उन, उन पर हमें काम करना है। चलिए ठीक है, बात एक बात तो ये हो गई। लेकिन इसके अलावा देश के या वैश्विक हालात जो हैं उन पर अगर कोई किसी विषय पर विपक्ष चर्चा चाहता है तो क्या वो नहीं होनी चाहिए सदन के अंदर? कोई भी विषय हो ऐसा, महंगाई का, बेरोजगारी का, वो कोई तात्कालिक विषय नहीं हो सकता। जैसे बेरोजगारी को लेकर के कोई विषय आज से विपक्ष नहीं उठा रहा, बरसों से उठा रहे हैं। महंगाई के बारे में भी आज से नहीं, महीनों सालों से ये बातें की जा रही हैं। लेकिन आज अगर वो विषय उठना उठाना चाहते हैं तो क्या बिजनेस के साथ उसके लिए जगह नहीं हो सकती है?
सौरभ भाई, मैं दो बातें कहूंगा। आपने कहा कि सरकार 32 बिल पास कराना चाहती है, वो जो 32 बिल हैं वो केवल सरकार के लिए नहीं, वो पूरे विपक्ष के लिए, पूरी संसद के लिए, सबके लिए, सबके लिए जरूरी बिल है, चाहे वो कॉर्पोरेटिव से जुड़ा बिल हो, चाहे वो एंटी ट्रैफिक का बिल हो। और संसद में बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं। एक संसद में इंस्ट्रूमेंट है प्रश्नकाल। मैं आपको एक आंकड़ा दूंगा, आप, आप चकित रह जाएंगे। जयराम रमेश इस सत्रहवीं संसद में जो एवरेज है, नेशनल एवरेज है 500 क्वेश्चन पूछने का, जयराम, जयराम रमेश ने पिछले ढाई तीन साल में मात्र जीरो क्वेश्चन पूछे। आप सब समझ सकते हैं इस बात को। मतलब आप पार्लियामेंट की किसी स्ट्रक्चर को यूज नहीं करेंगे। अभी अखिलेश यादव ने पार्लियामेंट से इस्तीफा दिया है, लोकसभा से इस्तीफा दिया है, उनकी अटेंडेंस मात्र 36% थी। मतलब लखनऊ से उठ के अखिलेश यादव के पास पार्लियामेंट आने का समय नहीं था। राहुल गांधी की अटेंडेंस 51% है। मतलब केवल हल्ला करना है, पार्लियामेंट में पहुंचना नहीं है और उसके बाद कहना देखिए देखिए काम नहीं हो रहा, हमारी बात नहीं सुन रहे। तो मैंने कहा बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं पार्लियामेंट में, हमको इस्तेमाल कर सकते हैं। प्राइवेट मेंबर बिल आज तक राहुल गांधी, अखिलेश यादव किसी ने प्रस्तुत ही नहीं करा, उनको पता ही नहीं प्राइवेट मेंबर बिल होता क्या है शायद। तो मेरे ख्याल से पार्लियामेंट के बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं जिनको पार्लियामेंटेरियन यूज कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये दिखाना है। और देखिए जयराम रमेश का जो ट्वीट है, हमने करवा दी, मतलब टीएमसी नहीं करवा पाई, एनसीपी नहीं करवा पाई, डीएमके नहीं करवा पाई, हमने करवा दी। तो मेरे ख्याल से उसका श्रेय लेने की होड़ ज्यादा लगती है मुझे यहाँ पर।
चले, समय खैर इतना ही था, अभी पार्लियामेंट को आगे चलना है और कैसे चलेगी ये देखते हैं हम। बहुत बहुत धन्यवाद जफर इस्लाम साहब का, कुमार केतकर जी का, माधव आनंद जी का, शांतनु गुप्ता जी, अनुराग भदौरिया जी आज चर्चा में हमारे साथ शामिल होने के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।